1984 सिक विरोधी दंगा मामले में CBI ने कॉंग्रस नेता जगदिश टाइटलर का वोई सैंपल लिया कॉंग्रस नेता जगदिश टाइटलर का वोई सैंपल CBI की CFSL लैब में लिया जा रहा है पूल बंगस अलाके में हुई हिंसा के मामले में सी बी आई ने आज जगदश टाइटलर को बुलाया है 1984 में हुई हिंसा में यहां तीन लोग मारे गए थे आरोप है कि भीर को जगदश टाइटलर लीड कर रहे थे अधिकारियों ने बताया कि टाइटलर के इंजिय फॉरें सिक विग्यान प्रयोक शाला पहुँचे जहां आगे की कारवाई जारी है उन्होंने बताया कि एजिंसी कोंचलिस साल पुराने सिक विरोधी दंगों के मामले में नए सबूत मिले है जिसके बाद टाइटलर की आवास का नमूना लेने की जरूरत परी वर्ष 1984 में तदकालिन प्रधानमची इंद्रा गांधी की उनके सिक अंगरक्ष को द्वारा हत्या किये जाने के बाद देश में सिक समुदाय पर कतित तौर पर हिंसक हमले किये गए थे 1984 सिक कतले आम के आरोपी कॉंग्रिस नेता जगदिश टाइटलर के खिलाफ गवाई देने के लिए आज CBI ने दिली सिक गुरुद्वारा प्रवंधक कमीटी के पुर्वा अध्यक्ष सरदार मंजीत सिंग जीके को नोटस भेजा है सरदार मंजीत सिंग जीके ने प्रेस कॉंफरेंस करके जगदिश टाइटलर के पाँच फरवरी 2018 को पाँच विडियो जारी किये थे जानकारी मिली है कि इंस्टिंग विडियो की आवाज को CBI ने टाइटलर की आवाज के साथ मिलाने के लिए CFSL भेजा था जिसके बाद अब गवाई देने के लिए सरदार मंजीत सिंग जीके को बुलाया गया है